सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और ट्वेल्थ रसायन विज्ञान में आगे बढ़ते हुए अध्याय तीन में विद्युत रसायन जो हमारा चल रहा है, नोट्स में आगे बढ़ते हुए अब हम करने वाले हैं इसका। मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पे। आ, नोट्स जो हैं वो एनसीईआरटी के हैं और आप ये डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये वाला क्वेश्चन करने वाले हैं, धात्विक चालकता एवं विद्युत अपघटनी चालकता में अंतर लिखिए। तो चलिए इसको समझते हैं और याद करते हैं। देखिए, धातु चालकता अलग होती है, जिन्हें हम धात्विक चालकता कहते हैं, वो किसी चालक तार में होती है। जैसे मैं यहाँ पे एक बेलनाकार चालक तार बनाता हूँ, तो कोई भी आ, कापर का तार हो सकता है, एल्यूमिनियम का तार हो सकता है। तो कापर, एल्यूमिनियम और यहाँ पे ये ज़्यादातर यूज किए जाते हैं हमारे दैनिक जीवन में। तो ये धातु के तार हैं, आपने कक्षा दसवीं में पढ़ा होगा धातु अधातु नाम से चैप्टर। तो ये सारी धातु हैं। तो इसमें जो करंट फ्लो होती है उसे बोलते हैं धात्विक चालकता। क्या बोलते हैं? धात्विक चालकता। बहुत ही क्लियर याद होगा, बस थोड़ा सा धीरज रखिएगा। धात्विक चालकता। लेकिन एक प्रकार की चालकता और होती है जो हमने इसके अभी जस्ट पहले पढ़ी हुई है, वो विद्युत अपघट्य में होती है। तो मैं यहाँ पे एक पात्र बना लेता हूँ। अब इस पात्र में हम कोई विद्युत अपघट्य भर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने विद्युत अपघट्य भर लिया। अब देखो होता क्या है कि विद्युत अपघट्य में से भी आयंस इधर उधर जाते हैं। मतलब आपने देखा होगा कि अगर इसके अंदर दो इलेक्ट्रोड हैं तो होता क्या है कि जो अगर ये प्लस का है, मान लीजिए बैटरी के प्लस सिरे से जुड़ा है, तो माइनस इसकी तरफ सारे इस तरफ भागेंगे, और ये माइनस का है अगर तो प्लस जो है ये सब इसकी तरफ भागेंगे। तो आयंस इसमें से गति करते हैं तो एक करंट फ्लो होती है, ताकि इससे सर्किट भी पूरा हो जाता है। तो इस विद्युत अपघट्य में जो चालकता होती है उसे कहते हैं वैद्युत अपघटनी चालकता। क्या कहते हैं? विद्युत अपघटनी चालकता। तो एक धातु में जो करंट फ्लो होती है उसे कहते हैं धात्विक चालकता। दूसरी जो विद्युत अपघट्य में करंट फ्लो होती है उसे बोलते हैं विद्युत अपघटनी चालकता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आयंस गति करते हैं तभी तो करंट बनती है। इसमें आयंस गति नहीं करते, इसमें जैसे इलेक्ट्रॉन गति करते हैं। इलेक्ट्रॉन इधर, इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, आपको पता होगा प्रत्येक धातु में कुछ फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो वो एक साथ अगर इस डायरेक्शन में ड्रिफ्ट होंगे तो इलेक्ट्रॉन के विपरीत करंट बहने लगेगी इस डायरेक्शन में।
ठीक है, तो ये विभवांतर उत्पन्न होता है इस तरीके से, जिससे करंट बन जाती है। तो धात्विक चालकता क्या है? इलेक्ट्रॉन के अभी इसमें क्या होता है, पहला अंतर तो आप यही लिख सकते हैं कि यह इस प्रकार की चालकता इलेक्ट्रॉन के अभिगमन से होती है और इस प्रकार की जो चालकता होती है वो आयनों के अभिगमन से होती है। तो ये आपको क्लियर अंतर साफ दिख रहा है। जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ से प्लस से माइनस की ओर, माइनस से प्लस की ओर ऐसे जाता है। तो इलेक्ट्रॉन जो कि ऋण आवेशित कण है तो ये प्लस की ओर जाएगा, तो इस तरफ हम माइनस बना लेते हैं। तो आपको पहला अंतर यही लिखना है कि विद्युत धारा का प्रवाह जो होता है, विद्युत धारा का प्रवाह इलेक्ट्रॉन के विपरीत होगा, तो ये प्लस है और ये माइनस है, तो उच्च विभव से निम्न विभव की ओर। तो इसमें कई बच्चों को थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है, उसको भी मैं क्लियर करूंगा। इलेक्ट्रॉन यहाँ पर पहुंचे क्योंकि ये ऋण आवेशित है तो ये प्लस की ओर गए, फिर यहाँ से तार जुड़ा रहता है तो ये प्लस से फिर कहाँ जाते हैं, माइनस की ओर, है ना। इस चीज़ को समझो। तो इस तरीके से अब इसके अंदर विपरीत डायरेक्शन में करंट आएगी, तो जो कि प्लस से माइनस की ओर हो जाएगी, तो जो कि हम लोग पहले ही पढ़ते हैं। तो उतना याद नहीं रखना है आपको, सीधा याद रखना है कि इलेक्ट्रॉन जो होता है उच्च विभव से जाता है निम्न विभव की ओर, ऐसे समझना है। इलेक्ट्रॉन कहाँ जाता है, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर। जो करंट बहती है वो कैसी बहती है, निम्न से उच्च की ओर, इस तरीके से। मतलब इलेक्ट्रॉन विद्युत धारा का जो प्रवाह होता है वो इलेक्ट्रॉन के उच्च विभव से निम्न विभव की ओर होता है। लेकिन इसमें जो होता है विद्युत धारा का प्रवाह कैसे होता है, तो इसमें विद्युत धारा का प्रवाह कैसे होता है, आयनों के अभिगमन से। इसमें होता है इलेक्ट्रॉन के चलने से, इसमें होता है आयनों के अभिगमन से। अगर आपको डायरेक्ट सीधा सिंपल भी लिखना है, अगर आपको याद नहीं हो पा रहा है वो वाला, तो आप ये भी लिख सकते हो, हालांकि ये भी एक तरीका सही है। इसमें आप लिखोगे लिखोगे कि इसमें धातुओं में मुक्त इलेक्ट्रॉन के चलने से जो करंट बनती है उसे धात्विक चालकता कहते हैं, या इस प्रकार की चालकता में मुक्त इलेक्ट्रॉन धातु के अंदर गति करते हैं, एक पूर्ण परिपथ बनाते हैं ऐसे, ठीक है। और इसमें आयनों के अभिगमन से, तो ये भी एक तरीका है। तो नोट्स में एक आदर्श तरीका हम लिख के चलते हैं। अब इसमें क्या होता है, इसमें केवल इलेक्ट्रॉन गति करते हैं, पदार्थ नहीं गति करता है। तो इसमें इलेक्ट्रॉन का ही स्थानांतरण होता है। इस प्रकार की चालकता में ये नहीं है कि ये जो धातु का चालक तार है ये गति करने लगे, ये नहीं गति करेगा, इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो गति करेंगे। तो आप लिखोगे कि इसमें जो पदार्थ होता है ना, की पॉइंट पकड़ो, जो पदार्थ है उसका स्थानांतरण नहीं होता, मतलब पदार्थ का जो ट्रांसफ़र है वो नहीं होता।
पदार्थ का स्थानांतरण नहीं होता, इसमें होता है। तो इसमें आपको लिखना है कि इसमें पदार्थ का जो स्थानांतरण है वो होता है। क्यों? क्योंकि जो प्लस माइनस आयंस हैं वो विद्युत अपघट्य है ना, तो विद्युत अपघट्य इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, इससे आखिरी में ये अपघटित हो जाता है विद्युत अपघट पूरी तरीके से, ये ख़त्म भी हो सकता है। जैसे हमने देखा होगा हमारी बैटरीज के अंदर H two S O four डला रहता है, अब वो समय के साथ वो ख़त्म हो जाता है तो हम उसमें फिर से विद्युत अपघट्य मिलाते हैं, डिस्टिल वाटर आता है वो मिलाते हैं। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि इसमें पदार्थ का स्थानांतरण होता है। तीसरा जो महत्वपूर्ण पॉइंट है उसको देख लेते हैं। इसमें यदि हम ताप बढ़ाएंगे, टेम्परेचर की बात कर लेते हैं, अगर हम ताप बढ़ाते हैं, इसमें ताप यदि बढ़ाते हैं तो होता क्या है, इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। और जैसे ही ये मुक्त इलेक्ट्रॉन काफ़ी ज़्यादा गति करते हैं इधर उधर, तो ये अपने ही धनायनों से यानी अपने ही परमाणु से टकराते हैं और बार बार टक्कर होने से अवरोध उत्पन्न होता है। तो ताप बढ़ाने से क्या होगा, प्रतिरोध ज़्यादा हो जाएगा और प्रतिरोध ज़्यादा होने से चालकता घट जाएगी। तो धात्विक चालकता ताप बढ़ाने से घटती है, तो ताप कम कर देते हैं। तो ताप जब कम करोगे तो प्रतिरोध भी क्या हो जाए, टक्कर भी नहीं होंगी, कम होंगी, जिससे चालकता क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। प्रतिरोध कम तो चालकता बढ़ेगी और प्रतिरोध बढ़ा तो चालकता घट जाएगी। तो आपको ये वाला पॉइंट लिखना है, नोट्स में लिखा है ये वाला पॉइंट कि ताप कम करने पर प्रतिरोध भी कम होता है, जिससे चालकता बढ़ जाती है। आया समझ में कि नहीं? इसमें क्या होगा, ताप कम नहीं कर सकते। अगर ताप कम रखोगे तो ताप कम होने से गतिज ऊर्जा नहीं बढ़ेगी इनकी। जब गतिज ऊर्जा नहीं बढ़ेगी तो चालकता भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ताप कम करने से चालकता कम होगी, जबकि इसका उल्टा अगर इसमें ताप बढ़ा दें तो ये आयंस में गतिज ऊर्जा बढ़ेगी और ये आयंस और तेज रफ्तार में चलेंगे, और तब मतलब रफ्तार इनकी बढ़ेगी, तेज गति होगी, तो ये क्या होगी, इनमें चालकता ज़्यादा हो जाएगी। तो ये तीसरा पॉइंट है। चौथा पॉइंट समझ लेते हैं। चौथा पॉइंट ये है कि इसमें धातु जो होते हैं इसमें गति होती रहती है, इसमें करंट बहती है, तो इसके रासायनिक गुण नहीं बदलते। मतलब ये जो है वो वही रहेगा। ये जो धातु का टुकड़ा है अगर ये कापर का है तो ये कापर ही रहेगा, इसमें कोई भी ऐसे चेंजेस नहीं आते, ना ही भौतिक ना ही रासायनिक, तो इसके गुण नहीं बदलते। तो हम कह सकते हैं कि इसके रासायनिक गुण नहीं बदलते। ऐसा नहीं होता कि इसका गलनांक क्वथनांक कम हो जाएगा या इसमें कोई दूसरे पदार्थ की परत चढ़ जाएगी, है ना। तो वो सब चीज़ें इसके अंदर नहीं होती, ये जैसा है वैसा ही रहता है। लेकिन इसमें विद्युत अपघट्य ही समाप्त हो जाता है, कभी-कभी वो अपघटित हो जाता है, कुछ तीसरा पदार्थ बना लेता है करंट बहते बहते बहते, तो इसके गुण बदल जाते हैं। तो इसमें आपको लिखना है कि जो पदार्थ है उसके जो रासायनिक गुण हैं, रासायनिक गुण वो नहीं बदलते और इसमें बदल जाते हैं। पदार्थ की जो रासायनिक गुण है वो बदलते हैं, क्योंकि आयंस गति करेंगे, इधर प्लस प्लस यहाँ जा रहा है, माइनस माइनस यहाँ जा रहा है, विद्युत अपघट्य में कोई तीसरा पदार्थ भी अगर आता है तो क्या होता है, तो उससे क्रिया करके अवक्षेप बना लेता है। तो इस तरीके से कई बार देखा गया है अलग अलग सेल में कि या तो विद्युत अपघट्य पूरी तरीके से अपघटित हो जाता है या कुछ अवक्षेप किसी दूसरे पदार्थ से, तीसरे पदार्थ से क्रिया करके अवक्षेप बना लेता है। तो ये जो है विद्युत अपघट्य के रासायनिक गुण बदल जाते हैं। तो ये था धात्विक चालकता और विद्युत अपघटनी चालकता में। अब बारी है थोड़ा सा याद करने की। देखो याद करो, आ, पहला अंतर क्या था। देखो इस प्रकार की चालकता में इलेक्ट्रॉन गति करते हैं, इस प्रकार की चालकता में आयंस गति करते हैं, ऐसे भी हम लिख सकते हैं। दूसरा क्या है, इस पदार्थ की चालकता में पदार्थ का जो स्थानांतरण है नहीं होता, इस प्रकार की चालकता में पदार्थ ही गति करता है, यानी विद्युत अपघट्य ही गति करता है। तीसरा है, इस प्रकार की चालकता में ताप कम करने पर चालकता बढ़ती है, इसमें ताप कम करने पर चालकता घटती है। इसका अपोजिट भी लिख सकते हो कि ताप बढ़ाने पर चालकता घट जाती है, इसमें ताप बढ़ाने पर चालकता बढ़ जाती है। इसमें लिखना है कि इसमें पदार्थ के रासायनिक गुण नहीं बदलते, इसमें पदार्थ के रासायनिक गुण बदल जाते। तो ऐसे चार अंतर हैं जो कि हमारे नोट्स में भी यहाँ पे दिए गए हैं, तो आप इसको भी स्क्रीनशॉट लेकर लिख सकते हो, या फिर आप हमारी जो वेबसाइट है वहाँ से भी नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। वेबसाइट का नाम है Sandeep Khare notes dot com, तो वो भी आप नोट्स डाउनलोड यहाँ पे कर सकते हो। और कक्षा बारहवीं रसायन विज्ञान के छात्रों के लिए मैंने अलग से चैनल बनाया है संदीप खरे, और हमारा एक मेन चैनल भी है फ्री ऑनलाइन कोचिंग। तो आप यहाँ पे जो है, यहाँ पे देखो ये पढ़ सकते हो। ये देखो ये हमारा चैनल है, इसको आप देख के ये सारी चीज़ें आप वीडियोस डले हुए हैं देख सकते हैं। और अध्याय एक के यदि वीडियो देखना है तो ये आपको मिलेगा हमारे मेन चैनल पर। तो मेन चैनल आप यूट्यूब पर सर्च करे करोगे फ्री ऑनलाइन कोचिंग, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगी प्लेलिस्ट। प्लेलिस्ट में ये देखो ट्वेल्थ केमिस्ट्री की है ना, पहले मैं इसी पे पढ़ाता था, फिर मैंने सेकंड चैनल खोला तो अध्याय एक से आपको यहाँ पे मिलेगा सब, सारे वीडियोज़ लेक्चर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो ये देखो, फिर इसके बाद मैंने दो तक, दो के कुछ क्वेश्चन इसमें डाले, उसके बाद मैंने लिखा कि अब यहाँ नहीं पढ़ाऊँगा, इसकी बजाय मेरा जो सेकंड चैनल है उस पर पढ़ाऊँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है सेकंड चैनल है जो का, जिसका नाम है संदीप खरे। तो इस पे भी आप जाके वीडियोस देख पाओगे। ये अध्याय तीन से आपको यहाँ पे पूरे मिलेंगे प्रॉपर वे में। ये देखो चैप्टर नर्न्स्ट समीकरण आधारित सवाल, सारे क्वेश्चन है, लाइव भी मैंने किया था तो वो भी आप देख सकते हैं। आईयूपीएसी पढ़ना चाहो तो आईयूपीएसी भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। ये देखो क्लासरूम लेक्चर है बहुत पहले के, तो आप इसमें बिल्कुल शुरू से यदि आईयूपीएसी बिल्कुल भी नहीं बनती है तो यहाँ से आप सीख सकते हो आईयूपीएसी, ठीक है। इसके आगे के जो स्टैंडर्ड लेक्चर हैं वो भी लेकर आएंगे। तो इसके बाद हमने चौबीसवां क्वेश्चन कर लिया है, जो कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, नहीं लिया है तो दोबारा से आप अच्छे से देख लीजिए पूरा, ठीक है। अब लिख सकते हो आप इसको, है। अब इसके बाद हम पच्चीसवां क्वेश्चन करेंगे, जल्दी से ये चैप्टर ख़त्म करने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you.